नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
mukhymantri Van mahotsav की करेंगे शुरुआत, एक दिन में लगेंगे पाँच लाख पौधे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन मंगलवार को दिन में साढ़े बारह बजे रांची के अनगढ़ा स्थित गेतलसूद डैम से सूबे में वन महोत्सव की शुरुआत करेंगे। इस बहत्तरवें राज्य स्तरीय वन महोत्सव कार्यक्रम को पूरे राज्य में मनाया जाएगा। इसके तहत एक दिन में राज्य भर में पाँच लाख से अधिक पौधे लगाए जाएंगे। बता दें, इस मानसून सूबे में लगभग एक पॉइंट सात पाँच करोड़ पौधे लगाए जाने का लक्ष्य रखा गया है। इस बार वन महोत्सव में नदियों के किनारे, वन क्षेत्र के अलावा पहाड़ियों की हरियाली बढ़ाने के लिए विशेष रूप से पौधारोपण किया जाएगा। पहली से आठवीं के बच्चों का मूल्यांकन अगस्त में। राज्य के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले पहली से आठवीं तक के बत्तीस लाख विद्यार्थियों का अगले माह मूल्यांकन होगा। बता दें, यह मूल्यांकन मई से जुलाई तक उपलब्ध कराए गए डिजिटल कंटेंट के आधार पर किया जाएगा। स्कूल के शिक्षक छात्र छात्राओं को घर तक प्रश्न पत्र उपलब्ध कराएंगे, जिसे ओपन बुक से सॉल्व कर छात्र छात्राओं को जमा करना होगा। स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग इसकी तैयारी कर रहा है। झारखंड की राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू उड़ीसा के लिए रवाना। झारखंड की राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू सोमवार को हेलीकॉप्टर से उड़ीसा के लिए रवाना हुई। इससे पहले रांची के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर राज्यपाल को गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। इस मौके पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, उनकी पत्नी कल्पना सोरेन, मुख्य सचिव सुखदेव सिंह, डीजीपी नीरज सिन्हा समेत अन्य अधिकारी उपस्थित थे। इधर झारखंड के नए राज्यपाल रमेश बैस 13 जुलाई की शाम लगभग चार बजे रांची आएंगे। रांची में ब्लैक फंगस से दो मरीजों की मौत। ब्लैक फंगस से झारखंड की राजधानी रांची में दो और मरीजों की मौत हो गई है। एक की मौत रेलवे अस्पताल व दूसरे की मेडिका अस्पताल में हुई है। अब तक प्रदेश में ब्लैक फंगस इन्फेक्शन से उनतीस लोगों की मौत हो चुकी है। सरकारी आंकड़ों के अनुसार अब तक प्रदेश में अंठानवे कन्फर्म, वहीं अंठावन संदिग्ध मरीज हैं। सीएम हेमंत सोरेन पहुंचे जगन्नाथ मंदिर, पूजा कर मांगी माफी। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन रथ यात्रा के अवसर पर रांची के धुरवा स्थित जगन्नाथ मंदिर पहुंचे। मुख्य मंदिर का पट बंद रहने के कारण बाहर द्वार से ही शीश झुकाकर भगवान से प्रार्थना की। मौके पर मंदिर के पुजारी ने गर्भगृह के बाहर ही विधि विधान से पूजा संपन्न कराई। सीएम ने भगवान जगन्नाथ से राज्यवासियों की सुख समृद्धि की कामना की और कोरोना के कारण रथ यात्रा की अनुमति नहीं दिए जाने को लेकर क्षमा मांगी। ट्रैक्टर चालक ने पांच बच्चियों का अपहरण कर दो दिनों तक जंगल में रखा। झारखंड के गुमला जिले के रायडीह थाना क्षेत्र के एक सुदूरवर्ती गांव में पांच नाबालिग स्कूली छात्राओं को ट्रैक्टर ड्राइवर ने अपने दो सहयोगियों के साथ मिलकर अपहरण कर लिया। इसके बाद दो दिनों तक पांचों लड़कियों को जंगल में रखा। बता दें, नाबालिग के साथ दुष्कर्म की आशंका भी व्यक्त की जा रही है। हालांकि पुलिस ट्रैक्टर चालक व नाबालिगों से पूछताछ कर रही है। इसमें दो लड़की सगी बहन है।
मिली जानकारी के अनुसार शुक्रवार 9 जुलाई को रायडीह से ट्रैक्टर में एक डीलर का खाद्यान्न लेकर 9 बजे उक्त गांव पहुंचा था। रांची में जल्द लॉन्च होगी बीट पुलिसिंग। रांची में बीट पुलिसिंग जल्द लॉन्च होने वाली है। इसकी तैयारी पूरी कर ली गई है। इसके लिए रांची पुलिस की ओर से एक बीट बुक तैयार किया गया है। इस बीट बुक में उन इलाकों का पूरा ब्यौरा दर्ज होगा। पूरे इलाके का नक्शा भी होगा। उस इलाके की आबादी, पुलिस के मददगार, गैर मददगार अपराधी, जेल से छूटे अपराधी, फरार अपराधी, स्कूल, कॉलेज, सरकारी व निजी कार्यालय, बैंक सहित हर उस पहलुओं का डेटा तैयार किया जाएगा। झारखंड पहुंची दो लाख संतावन हजार कोविशील्ड वैक्सीन। झारखंड में टीकाकरण में राहत मिली है। बता दें दो लाख संतावन हज़ार सात सौ नब्बे डोज कोविशील्ड वैक्सीन झारखंड पहुंची है। इसे जिलों को आवंटित किया जा रहा है। बता दें राज्य में कोविशील्ड एवं कोवैक्सीन दोनों वैक्सीन लगभग खत्म हो जाने से टीकाकरण प्रभावित हो रहा था। पहले इतनी डोज वैक्सीन 15 जुलाई को मिलने वाली थी। बता दें राज्य सरकार के अनुरोध पर यह पहले भेजी गई है। झारखंड के नौ जिलों में अब तक नहीं शुरू हुई धान की खेती। हजारीबाग समेत झारखंड के नौ जिलों में अब तक धान की खेती शुरू नहीं हुई है। फिलहाल चिंता की बात नहीं है, लेकिन खेती को लेकर उन जिलों का यही रवैया रहा तो आने वाले समय में तय लक्ष्य को हासिल करने में मुश्किल पेश आ सकती है। हालांकि शेष जिलों में धान की खेती ने जोर पकड़ा है और कवरेज एरिया तेजी बढ़ रहा है। बता दें कृषि निदेशालय के 10 जुलाई तक के आंकड़े बताते हैं कि राज्य की मुख्य फसल धान का कवरेज तय लक्ष्य के 12 प्रतिशत को पार कर रहा है। तय लक्ष्य अठारह सौ हजार हेक्टेयर के सापेक्ष कवरेज दो सौ सोलह हजार हेक्टेयर तक पहुंच गया है। झारखंड में 43 नए केस मिले हैं, जो रांची से 8, पूर्वी सिंहभूम से 10, बोकारो में 5, धनबाद, साहेबगंज, गुमला में 4 4, कोडरमा में 3, देवघर में 2, दुमका, जामताड़ा, पलामू में एक एक मरीज मिले हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या इक्यावन सौ उन्नीस है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या 390 है। भारत में तीस हज़ार आठ सौ अठारह नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या चार लाख पच्चीस हज़ार पाँच सौ उनचालीस है।